हाई गैस वेलकम टू टेकलोन मेरा नाम है अमन गैस आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं संसंग गलक्सी एट वन्टी टू इस फोन की जो में यूएस पी है ना वो है इसकी 5G कनेक्टिविटी इसके अंदर आपको पूरे 11 5G बैंड्स दिये गए हैं जो कि सबसे जादा इस इसके अगर कॉंपिटीशन की तरफ नजर डाली जाए तो एक बात ध्यान अखने वाली हो जाती है कि यह ओफ-लाइन मार्केट का फोन है तो यह बड़ी इंपोर्टेंट चीज बन जाती है और यह एक स्पोंसर वीडियो है इस वीडियो को स्पोंसर किया है जेम डी डिस्टिक के अंदर आप अगर कोई भी स्मार्टफोन लेना चाहते हैं एंड इस एरिया से बिलोंग करते हैं तो आप इनको एक बर जरूर कॉंटेक्ट करना इनका मोबाइल नमबर आप स्क्रीन पर देख सकते हो एंड आप जानते ही हो कि सैमसंग की जो A-series है वो हमेशा से अच्छा करती आई है देखते हैं कि इसके अंदर सैमसंग ने ऐसा क्या खास दिया है तो अब इस फोक्स को ओपन करता हूं यहां पर आपको फोन मिलता है इसे रखते है साइड में यहां पर आपको दी गई है 15 वोट की चार्जिंग ब्रीक थोड़ा से जादा होता 20 वो अच्छा करने में मदद नहीं करेगा साथ में इसके अंदर आपको वोरेंटी कार्ड भी मिलता है एक और इंपोर्टेंट चीज है इसके अंदर आपको केस देखने को नहीं मिलता तो जल्दी से करते हैं साइड में और उठाते है अपना फोन इसका मैं रैपर हटा देता आपको यहां पर प्लास्टिक बोड़ी मिल जाती है पीछे की तरफ और यह बिलकुल यहां मैट फिनिश यहां पर दी गई है फोर शोर आपको यहां पर फिंगर प्रिंगर प्रिंट्स की दिक्कत नहीं आने वाली है साइड में भी आपको यहां पर प्लास्टिक की मिलते हैं बढ़ नहीं यहां पर एक symmetry बनाई गई है camera के साथ में आप देख सकते हो यह वाला जो circle है यह flash है front side पर मैं देखूँ तो आपको यहां पर water drop notch मिल जाती है बढ़ हां यहां पर आपको थोड़े से thick bezels मिलते हैं अगर मैं यहां पर chin की बात करूँ तो chin average से थोड़ी सी मोटी है थोड़ा सा इसे कम करा जाना चाहिए था ताकि इसका design और premium लगता but anyways bottom side पर आपको 3.5mm jack मिल जो आज के time में बहुत important है यहां पर charging point और speaker grid मिल जाती है right side में आपको volume rockers and यहां पर power button मिलता है यही power button आपके fingerprint scanner का भी काम करेगा तो यह तो थी design की बात design में मुझे दो चीजे लगी जो improve होनी चाहिए थी थोड़ी सी एक तो इसका जो weight है वो near 200 grams है I think 202 और 203 grams जो कि थोड़ा सा जादा है बट मैं यह कहूंगो कि weight distribution को अच्छे से Samsung ने manage किया है यह जादा heavy आपके हाथ में feel नहीं होता second thing इसकी जो thickness है वो थोड़ी सी जादा रखी गई है जो कि इसकी जो premium touch को वो थोड़ा सा कम कर देती है तो thickness को भी थोड़ा सा कम किया जाना चाहिए था let's talk about its processor यहाँ पर आपको Mediatek Dimensity 700 processor दिया गया चुकि एक बहुत ही अच्छा processor है बट हाँ अगर आप इसके अंदर normal day-to-day work करते हो जो कि जादा heavy task नहीं है तो यह processor बहुत अच्छे से काम करेगा बट एक बात में आपको बता दूँ अगर आप BGMI या फिर कोई heavy games खेलते है तो उसे low to medium settings पर ही खेली है क्योंकि high settings पर जब आप खेलते हो ना इसके अंदर तो आपको थोड़े से वाँ पर lag या frame drop देखने को मिल सकते हैं और हाँ आप एक चीज़ देख सकते हो कि मैं जल्दी से app open कर रहा हूं close कर रहा हूं यहाँ पर मेरेको कोई दिक्कत नहीं लग जाती है कैस आप अच्छे से जानते हो कि Samsung को इसकी Super AMOLED डिस्प्ले से जाना जाता है बट यहाँ पर आपको TFT डिस्प्ले दे दी कैस कम ओन थोड़ा से इंप्रोवाइशन यहाँ पर किया जा सकता था यहाँ पर आपको 6.6 इंच की Full HD Plus TFT डिस्प्ले पैनल मिलता है थोड और पंची colors देखने को मिलते हैं जिससे media consume करते हैं आपको बहुत मज़ा आता है बट वहीं पर जो TFT डिस्प्ले पैनल होता है ना वहाँ पर आपको इन सभी के अंदर एक on and average experience मिलने वाला है यहाँ पर आपको जो back side में camera module मिलता है ना इसमें आपको जो main camera मिलता है वो 48 MP क 2 MP का आपको depth camera देखने को मिल जाता है बट हाँ यहाँ पर ultra wide अगर 5 की जग 8 MP होता तो मैं इसे जादा prefer करता और front में आपको 8 MP का selfie camera मिलता है गैस अभी मैं आपको इसके camera's के ना कुछ samples दिखाता हूँ ताकि आपको बिल्कुल क्लिए रह सके कि यह किस तरीके की photo खीचता ह आप देख सकते हो कि इसकी जो photos है ना यह back camera से ली गई है और इन photos के अंदर जो colors हैं वो मैं on and average पूलूँगा जादा bright या जादा पंची colors आपको देखने को नहीं मिल रहे है जोकि थोड़े से improvisation की यहाँ पर ज़रूरत मेरे को लग रही है इसका जो camera है वो जादा details आपक आपको नहीं मिलती तो अब इसकी battery की बात करते हैं guys यहाँ पर आपको 5000 mAh की अच्छी battery मिलती है यह बहुत ही अच्छा number माना जाता है battery की terms में और यह battery एक से डेड़ दीन अराम से निकाल सकती है अगर आप heavy task अपने phone के अंदर नहीं करते हो तो और इसके साथ में आपको 15 5G centric smartphone है जिसके अंदर आपको 11 5G bands दिए गए है और यही इस phone की main USB है तो इस phone के बारे में थी यह सारी कहानी I hope आपको Samsung Galaxy A22 की यह वीडियो काफी पसंद आई होगी अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो आप इस वीडियो को like कर सकते है और हमारे चैनल को subscribe भी कर सकते हो क्योंकि इस चैनल की USB है honesty और मैं आपको honest reviews और quality reviews लाकर देता रहता हूँ तो मिलते हैं next video में तब तक के लिए bye bye take care